परने वाला वंस पिता के प्राणों को जो वंस हरता है अर्थार्थ इस वंस में पिता के प्राण पुत्रकों के द्वारा हरे जाते हैं इसलिए इसे हर्यक या पित्रहंता वंस भी कहते हैं बड़ा थोड़ी बिडमना वाला वर्ष है कि जिस भारत में पिता की आज्या के लिए बेटे ने अपना रास्षिंगासन काड़ दिया था और चौदा वर्ष का वनुवास ले लिया था सुराम के देश में एक वंस ऐसा भी है जहां पिता की हत्या बेटे के द्वारा की जाती है पिता के प्राण हरने के कारण इस वंस को कहते हर्यक वंस और इसे पित्रहंता वंस भी कहा जाता है यह वंस 544 बीसी से लेके 412 बीसी तक बढ़े था मगत महाजन पथका सबसे लंबे समय तक सासन करने वाला वंस है इससे नाम दिया गया हग्या वह रिजुत वंस और इसके संस्था पखैं बंदी शार संस्था पाखैं बंदी शार और बंदी शार के बेटे होंगे अजात शत्रू जो हत्या करेंगे विम्मी शार की और विम्मी शार की हत्या करके उनके बेटे वैठेंगे गंती पर अजाद शत्रू और अजाद शत्रू की हत्या करेंगे उनके बेटे उधियन ने कहा था पिता की हत्या हमेशा बेटे द्वारा की जाएगी तो विम्मी शार की हत्य अजास्त्रू ने अजास्त्रू की हत्या उद्यन ने की और ये बंस हर्यक वंस इसलिए भी इंपोर्टेंट है याद धकना आप बहुत इंपोर्टेंट इसलिए भी है क्योंकि भिम्भी शार जो पहले शाशक है इनकी मगद को मगद महा जन्पत को मगद सामराज्य बनाने मे का बड़ी भूमी का है हलकी हलकी हम चर्चा सबकी कर लेंगे और क्लास के अंद तक हम मोरे सामराज्य तक बहुत जाएंगे तो ध्यां धटना बिम्भी शार की उपलग्धियां कुछ है कि एक पर नोंने सबसे पहले अंग महा जन्पत को पराजित किया जो अंग सबसे पू जो वोद qualcली के समकालीन थे के महभी के भी रक्त समंदी थे विंविशार और इन विम्भी शार में कहते हैं मगट को मगड शाम राजी की यात्रा का सुभारम की ज़ा था किसमें विन्भी सार नहीं mentre विशार एक चीच के लिए और बड़े जाने जाते हैं में इक सामराज विस्तार के लिए युद्धों का सहरा तो लिया उट नीती का भी सहरा लिया और वैवाहिक नीती का भी सहरा इन्हों ने लिया बारती इत्यास में पहले व्यप्ती है जो वैवाहिक संबंदों का पुरियोग अपने राजनेतिक देशों को साधने में करेंगे कहने का मतलब क्या आज तो सारे लोग वाशने लोग ऐसी खोसिस करते कि साधी संबन्द अच्छी के गया हो इसके लाब लिए जा सके ऐसे ही पहले शाषक थे बिल्बिशार और जिनों है भारत में ये परंपरा इस्थापित की थी कि बैवाहिक संबन्दों का राजनेतिक उने के आजिए बीवाहों का उलेख मिलता है पहला विवारत किया था उमनें चेटक की बहन चेलना से जिस चेलना से जन्मेते अज़ाद शक्रुए दूसरा मिवाह किया था उन्होंने कोसल नरेस प्रुशन चितिकी बहन महा कोसला से और तीसरा विभार किया था उन्होंने पंजाब नरेश की बेहन छे मां से मद्रदेश की राजकुमारी छे मां से और उन वैवाहिक संबन्नों का उन्होंने राजनेतिक हिदिके लिए स्वधियोग किया तो आप माल सकते हैं कि पहले राजनेतिक हैं भारत में जो वैवाहिक संबन्नों क भी कि डिप्लोमेटिक तरीके से सुद्वियोग कर रहे हैं ठीक है ज्यान रटना बहुत सी लोगों के लिए प्रेज़ना कदाम करता है अधर्ज कदाम करता है विम्भी शार की ये ये भी है तीम विवाँ उन्होंने किये विम्भी शार स्रेनिक थे श्यना रखने वाले कही जाते थे जैन और बहुत धर्ब के रिराई थे बग्वान महाबीर के तो ये कहते हैं रक्त्संबणदी मौसा कह सकते हैं याप उसको कि दे और तक की यह चेलनां से विवावंग का और चेटक की ही बहन से विवा हुआ था महावीर स्वामी के पिता का तो ज्यान रखना यह उनके रक्तसंबंदी भी खैला है ठीक है अजासत्रू और विमिशार महावीर स्वामी जो है वो मौसेरे भाई है यहां रख्तसंबंद नहीं पढ़ाएंगे लेकिन आप याद रखना कि बिमिशार महावीर के रख्तसंबंदी थे और बुद्ध का भी बहुत सपोर्ट करते थे उनके मित्र थे और बुद्ध जब बीमार हुए तो बुद्ध की सेवा के लिए उन्होंने अपने खास जीवक को बेजा एक वक्ति और बार-बार आता है एक्जाम में जीवक राजबैद है एक गणिका का बेटा है सालवती का बेटा है इसका लालन-पालन बिंदिशार के किसी बेटे नहीं दिया और तक्षिसिला में उनकी सिक्छा भी और इन जीवक का भी सद्धियोग कि जीवक को किसके इलाज के लिए बे जाता था कि जीवक को अवंथी जो इनका प्रतिय में था उनके चन-प्रगोक के इलाज के लिए उन्होंने एक राज-बैध जीवक को बहता था तो ऐरुवेद अचार आयरवेध की विद्वान जीवक बिंभुशार के गट वेड़ी थे और समय समय पे जीपक ने भगवान बुद्ध की भी चिकिस्सा की थी अब बिम्बिशार को उनके बेटे मार देंगे अच्छा इन्होंने ही गिरीवज्र की स्थापना की थी जिसे आगे चलके राजग्रही कहा जाता है तो यह सारी उपलग्दियां किसकी होगे बिम्बिशार की होगे इतने तक्थ हो गये कि जんな कुई आंसार आजाए लिकने में में तो आप आसानी से मिशार की अपलग्दि आ करbelsा बसका को थी और वहाएक संपनों का सद पियों कैसे किया दें इसके बार और यह आज भी है निरंतर्ता के रुप में के जैस कहता भी है कि निरंतर्ता और परिवर्तन के कर्मन है त वह है विचार कहां तक प्रासंगिक है तो निरंतरFi परिवर्तन के यात्रा नहां तो यह विचार आज भी प्रासंगिक है बिलकुल है खेर हम्राजनतिकों के नाम नहीं लेंगे लेकिन आप अपने आसपास देखेंगे तो बैवायक संबंदों से जुड़े हुए कई लोग आपको देख जाएंगे जो केबल उस बैवायक संबंद की वजए से ही मुख पटल पर हैं उनकी उपलब्दी ही हुए बैवायक और विम्मी शायर के बाद आजाते हैं उनके बीटे अजाद शत्रु क्योंकि हमें कम से कम मगद के ये तीन बंसों की चर्चा और मौर शामराज तक वहां पहुँचना है अजाद शत्रु की उपलब्दी चार सो बांवे वीसी में वह गद्धी पर बैठे 492 तक बिम्मी शायर और 460 वीशी तक उनका शासन हैं अजाद सत्रु मतलब जिसका कोई शत्रु ना हो उन्हें कुडिक भी कहा जाता है अजासत्रू को कुणिक भी कहा जाता है और अजासत्रू ने भी मगद का विस्तार किया पिता के काम को आगे बढ़ाया उनने अंग को पराजित करके सामराज में सामिल किया था इन्होंने कासी और वैसाली को पराजित किया और मगद सामराज में मिला लिया यह कुछ 13.9 नवीन हत्यार भि लेके आये 테ख, रथ मुसलक्त और महासिला कंटक, रथ मुसलक्त मुसलक और महासिला कंटक, दो नवीन ніതपराइस हत्यार, युद में नई प्रधुकी लेके आये थे कौन, अजार सत्रू और अजाज सत्रू ने कहते हैं कि कॉसल नरेश से भी लड़ाई की बार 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 बाद में चलके एक बार वो जीते एक बार हारे ओफिर सम्झाता हो गया लेकिन वैसाली को और कासी को मगद में मिलाया और मगद सामराज्य की यात्रा आगे बढ़ाई सबसे बड़ी उप्लब्दी अजाज सत्रू की क्या है विम्भी शाहर के बेटे कि इनी के समय में 483 बीसी में मुर्ट्य होई गौतम बुद्ध की तो 483 बीसी में अजाज सत्रू ने ही बहुत धर्म को संदक्षत करने के उद्धेश से बुढाई थी पहली बहुत शंगती अपनी राजधानी राजग्रही की साथ परणी की गुफा में और महाकश्य अपने की थी इसकी अध्यक्षता 483 बीसी में पहली बहुत शंगती हुई और भवान बुद्ध की मृत्ति महापरिनर्वाट अजाज सत्रू बेकान में हुआ तो इन पर जिम्मेदारी आई बहुत धर्म को संदक्षत करने की बुद्ध तो चले गए उनके उदेश उनकी सिक्षाएं कैसे संग्रहित 1 बुद्धिसट कांसिल और कहते हैं उन्हीं के दोसिश्यों को आनंद को सुत्छ पिटक लिखने का उत्तरदायत मिल और उपाली को बिनम पिटक लिखने का कहते हैं तो दो पिटक भरके आए जो बहुत धर्मे के बहुत साहित्य के आधार स्थम्व हैं तो यह सारा स्रे दिया जाता है अजहात शत्रूग और आप ध्यान रखना पूरे वगद महाजनपत के काल के दौरान तीन बौद संगती हो जाएगी है पहली बौद संगती हर्दे कुएंस के अजहास सत्रूग के काल में दूसरी बौद संगती शिशुनार बद्स के काल अशोक के काल में और तीसरी बौद संगती समराथ अशोक मौरश हमराजी के समराथ अशोक के काल में जब तक महाजनपत मगद रहेगा मगद समराज रहेगा बहुत धर्म का भी बोल बाला भारत में रहेगा और ज commendisar के और Rajas experts कानीन और इसी सवे में बहुत धर्म के साथ साथ जैन धर्म भी बहुत उभार conjunto और सनातन धर्म संस्कृति या बैदिक धर्म जो है उसका थूड़ा सा पराभाव इस काल में होगा आप देखना पूरे मगद महाजनपत के जो वंस है वो कहीं ना कहीं हर्यक्त या तो बौध है या जैन है हर्यक्त शिशुनाग भी जैन या बौध है नंद तो प्योर जैन ध लेकिन हां ऐसा नहीं की वैदिक संस्कृति पराभाव की ओर लेगी लेकिन मौर्योत्तर काल में इन के बाद वो वैदिक संस्कृति बापसी करेगी और इन धर्मों का पतन सुरू हो जाएगा चर्चक तभी फिर हम और करेंगे यहां अब हम उद्यन की बात करने और उद्य यहां की सत्रू को माड़ गिया न्यौकं परमपरा है कि लिग्युय पंस लिचना को यहां जहां के बाद के के जैन धर्म को मानते थे और उद्यन के साथ एक चीत थी कि उद्यन ने पाटली पुत्र का दुर्ग बनाए था और पाटली पुत्र ही आगे चलके बनी थी मगद महाजंपत की तीसरी लाचधान और उस पाटली पुत्र को कुसम पुर्भी कहते हैं गंगा यमना के था उद्यन ने फिर कहते हैं कि जब छोटे छोटे शाशक और हुए इनके बाद और शाशक हुए जिनका विस्स्टों नेख नहीं मिलता है उसके बाद जनता ने इन